आज हम बनाएँगे aaloo aur parawal की यह स्वादिष्ट सी सब्जी, जो कि बहुत ही कम मसालों में बनकर के तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए देख लेते हैं सब्जी को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर उबला हुआ आलू काट करके लिया है और हमने यहाँ पर परवल को इस तरीके से काट करके ले रखा है। तो चलिए सब्जी बनाना शुरू करते हैं। सब्जी को बनाने के लिए हमने गैस पे एक लोहे की कढ़ाई रखी है। अब हम इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें कटा हुआ परवल डाल देंगे और इन्हें मीडियम आंच पर लाल होने तक भून लेंगे। परवल को भूनते हुए लगभग आठ से दस मिनट हो चुका है। आप इनका कलर देख सकते हैं कि लाल हो गया है। हम परवल को कढ़ाई से निकाल लेंगे और कढ़ाई में हम डालेंगे आधी चम्मच से भी कम जीरा। साथ ही में हम इसमें कटी हुई मिर्च और कटी हुई प्याज डाल देंगे। मिर्च और प्याज को हम मीडियम आंच पर लगातार चलाते हुए हल्का सा सुनहरा होने तक भून लेंगे। आप देख सकते हैं कि इनका कलर सुनहरा हो चुका है। अब हम इसमें कुटा हुआ अदरक और कुटा हुआ लहसुन डाल देंगे। अदरक लहसुन को हम प्याज के साथ बराबर चलाते हुए लाल होने तक भूनेंगे। जब इनका कलर अच्छे से लाल हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ टमाटर। एक चम्मच भर के हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही में हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब हम इन मसालों में थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन्हें अच्छे से आपस में मिला लेंगे। अब हम इन मसालों को ढक देंगे और ढककर हम इन्हें धीमी आंच पर दस से बारह मिनट तक भूनेंगे। चार से पाँच मिनट बाद हम ढक्कन को हटाकर इन मसालों को अच्छे से चला लेंगे और इन मसालों को हम फिर से ढककर धीमी आंच पर ही भुनने के लिए रख देंगे। मसालों को भुनते हुए लगभग दस से बारह मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि मसालों ने तेल छोड़ दिया है और यह मसाले काफ़ी अच्छी तरीके से भुन गए हैं। टमाटर भी गल चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे तला हुआ परवल और उबला हुआ आलू। aaloo aur parawal को हम मसालों के साथ अच्छे से चलाते हुए मिलाएंगे और यह जब मसालों में अच्छे से मिल जाए तब हम इन्हें ढककर धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट तक मसालों के साथ पका लेंगे। दो से तीन मिनट बाद हम ढक्कन को हटाकर इन्हें अच्छे से चलाएंगे और फिर से हम इन्हें ढककर दो से तीन मिनट तक और भून लेंगे।
आलू और परवल को मसालों के साथ भूनते हुए लगभग पाँच से छः मिनट हो चुका है। हम इन्हें एक बार फिर से अच्छे से चलाएँगे और अब हम सब्जी में डाल देंगे आवश्यकता अनुसार पानी। हमने यहाँ पर डेढ़ कटोरी भर के गर्म पानी सब्जी में डाला है। पानी डालने के बाद हम सब्जी को एक बार अच्छे से चलाएँगे और इन्हें ढककर हम धीमी आंच पर 10 से 12 मिनट तक पका लेंगे। चार से पाँच मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएँगे और सब्जी को चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि यह सब्जी काफ़ी अच्छे से पक रही है। सब्जी चलाने के बाद हम फिर से इन्हें ढक देंगे और इन्हें धीमी आंच पर ही चार से पाँच मिनट तक और पका लेंगे। सब्जी को पकते हुए लगभग 10 से 12 मिनट हो चुका है और यह aaloo aur parawal ki sabji बनकर के तैयार है। अब हम सबसे आखिरी में इसमें कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और गैस को बंद कर देंगे। यह aaloo aur parawal ki sabji खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बहुत ही कम मसालों में बनकर के तैयार हो जाती है। आप लोगों को मेरी यह सब्जी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अगर मेरी यह सब्जी की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक समय-समय पर पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।